जय श्री कृष्णा, हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम एकादशी व्रत में केवल 20 मिनट में बना सके वैसा गरम नाश्ता falari aloo tikki बनाना सीखेंगे। इसे आप चटनी या दही के साथ सर्व कर सकते हैं और ये काफ़ी टेस्टी और क्रिस्पी बनती है। तो वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक अवश्य देखिए। रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तीन से चार लोगों को सर्व कर सके उतनी आलू टिक्की बनाने के लिए मैंने पाँच नंग मीडियम साइज़ के आलू को प्रेशर कुकर में आवश्यकता के अनुसार पानी लेकर तीन सीटी हो तब तक उबाल लिया था। आलू रूम टेम्परेचर पर ठंडे हो जाए, फिर उसे छील लिया है। अब पोटैटो मैशर की मदद से हम आलू को अच्छे से मैश करेंगे। आप उसे कद्दूकस करके भी उपयोग में ले सकते हैं। आलू गर्म हो गए और आप उसे मैश करने जाओगे तो वो चिपचिपे हो जाएंगे। आलू को मैश करने के बाद टिक्की को क्रंची बनाने के लिए उसमें तीन चम्मच मूंगफली का दरदरा पाउडर ऐड करेंगे। आप मूंगफली को भून कर भी ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड करें और दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करें। तीखास के लिए उसमें एक टेबलस्पून या स्वादानुसार हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करें और आधा चम्मच अदरक का पेस्ट ऐड करें। उसके साथ फ्लेवर अच्छा लाने के लिए उसमें आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और स्वादानुसार सेंधा नमक ऐड करेंगे। अब चम्मच की मदद से सभी सामग्री को अच्छे से मिला लेंगे। जो लोग व्रत उपवास में हरा धनिया नहीं खाते वो उसे स्किप कर सकते हैं और थोड़ा खट्टा मीठा टेस्ट पसंद हो तो आमचूर पाउडर और शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। सभी Ingredients के मेज़रमेंट डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। सभी मसालों को आलू के साथ मिक्स करने के बाद उसमें तीन टेबलस्पून सिंगाड़े का आटा ऐड करें और हाथ की मदद से अच्छे से मिलाकर आलू टिक्की बना सके वैसा मिश्रण तैयार करें। सिंगाड़े के आटे का कोई परफेक्ट मेज़रमेंट नहीं होता। अगर आपके आलू में मॉइस्चर थोड़ा ज़्यादा है तो आप सिंगाड़े का आटा थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं और सिंगाड़े के आटे की जगह आप राजगिरा का आटा या मिक्स फलाहारी आटा का भी उपयोग कर सकते हैं। जैसे रेगुलर आलू टिक्की बनाते वक्त हम उसमें बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लावर ऐड करते हैं, उसी तरीके से हमने अभी सिंगाड़े का आटा लिया है। इस मिश्रण में से आप कटलेस और वड़ा भी बना सकते हैं। आलू टिक्की बनाने के लिए मिश्रण तैयार है। अब दोनों हाथ की हथेली को तेल या घी से ग्रीस करें और आपको जितनी साइज़ की टिक्की बनानी हो उतना मिश्रण हाथ में लेकर उसे टिक्की का शेप दे। जो लोग हेल्थ कॉन्शियस हो और आलू नहीं खाना चाहते हो वो शक्करकंद, सूरन, रतालू या अरबी का उपयोग करके भी बिल्कुल इसी तरीके से टिक्की बना सकते हैं।
इतने मिक्सचर में से टोटल पंद्रह नंग टिक्की बनाकर तैयार की है। अब उसे सेकने के लिए गैस पर एक नॉनस्टिक पैन रखें और उसमें दो टेबलस्पून मूंगफली का तेल लेकर उसे लो फ्लेम पर गर्म करें। तेल की जगह पर घी का भी उपयोग कर सकते हैं और टिक्की को शैलो फ्राई करके भी बना सकते हैं। तेल गर्म हो जाए फिर सारी टिक्की को थोड़े थोड़े डिस्टेंस पर तवा के ऊपर रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर वो नीचे से थोड़ी गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो जाए तब तक हम उसे सेकेंगे। व्रत उपवास में कम तेल में अगर आपको कोई नाश्ता बनाना हो तो ये एक बेस्ट ऑप्शन है। इसके अलावा भी और भी कई सारी falahari recipe मैंने चैनल पर पोस्ट की है, जिसके लिंक ऊपर आई बटन पर दिए हैं। टिक्की नीचे की साइड से थोड़ी क्रिस्पी हो जाए, फिर स्पैचुला की मदद से उसे पलट कर वो दोनों साइड से अच्छी सी गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो तब तक हम उसे सेकेंगे। एक बार टिक्की को सेकने में करीबन छः से सात मिनट का समय लगता है। अगर आपको इसे चाट के रूप में सर्व करना हो तो टिक्की के ऊपर फेंटा हुआ दही, भुना हुआ जीरा, अनार के बीज डालकर भी उसे सर्व कर सकते हैं। टिक्की को सेकते वक्त थोड़ी थोड़ी देर बाद उसे पलटते रहे ताकि वो जल ना जाए। दोनों साइड से टिक्की अच्छी सी गोल्डन ब्राउन हो जाए, फिर उसे प्लेट में निकाल कर चटनी के साथ सर्व करेंगे। एकादशी व्रत में आप भी ये रेसिपी घर पर ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching this video.